अच्छा देखिए यह जे मैं इसमें बना रही हूं पॉप स्टिक्स चोकलेट है डबल पाइलर वीवी से यह मैं इसे पहले मैं लगाऊंगी सब मैं इस तरीके से जो इदाफी होगी इसमें से निकाल दूंगे ठीक है इस तरीके से इस तरीके से पूरी लगा दिया इदाफी होगी वह हम निकाल देंगे ठीक है बस लेयर नीचे की बेस नसरना है इसकी टुक है अब हमने इसे फ्रीज में रख देना है पांच मिनट के नहीं बस यह जब जाए फिर इसमें बेस लगाना है अच्छा देखिए जम गए चॉपल सई बाब को बदा जूं चाहें तो ऐसे अब इसके अंदर रखने है कि पूरा मतलब फॉर्म में रखना सब्सक्राइब असे दे ना शाप्रेड़ टालने चाहें तो इस तरिके से आइं दूसरे काफ को और लेके दिखा देती हैं इस तरीके से इसके अइडर कर दक्याद कि अबस इतना फिल करना है कि इसके उपर दोबारा चॉकलेट डालें तो दोबारा आज आजए रिखिए चॉकलेट है इस तरी किसम पूरे पर फेलाएंगे और इसको फिर्ज में रुख देंगे इस तरी किसे देखिए इसमें सर्दी है बहुत जल्दी हाड हो रही है अब झाल डेखिए और बहुत अब है और इसमें चॉकलेट करें बहुत देर हो गई थी आप चाले अब बराबर करेंगे जाए निकाल देंगे और बस अब हम इसमें थोड़ी सी मैं गरम चॉकलेट जो मैंने डाल डाल देगे कि अच्छी हो गई है यह पूरे पर स्प्रिंगल करना है इसके उपर ताकि इसकी बेस बन जाए फिर हम निकालें पिर क्लेयर निकलती हुए है ऐसे इदाफी जो है आप साफ कर लीजे इसे अपर फिर हम इसको फ्रिज में रखेंगे अपर इसको निकालेंगे ठीक है सिलिकोन से निकालने में क्या सानी है अच्छे इदे कितने इज़ी और कितने फिरिशन से ब्रूसर निकालते है कि इतने बेतिन निकलें मॉल्ट आचा देखिए इसे में जोड़ी सी डेकुरेशन बनाई यहाथ हो में गलवस आपको नजर आ लूंगे इसी है कि मैं फॉंटेंट काम कर रही थी जोटी जोड़ी सी डेकुरेशन करना चाहें हम भी कर सकते हैं दूसरी देखिए हमारी हम क्या चौकलेट करेंगे में अब कम ड़ी बनाई एट रहार कारकिंगे इस जगह पर से म्सटी लगावर अब आद इस बनाई है स्रावर जैसे चाहिए हम इस पर डेगुरेशन कर सकते हैं बहुत जादा छोटे भी हैं स्टार हमार का देखें यह जैसे इस पर डेगुरेशन चाहिए हम लगा सकते हैं और यह हम बना सकते हैं आपको यह पॉप स्किल बनाना आगी होगा उमीद हैं बागी है कि जो इसमें रेड वैल